प्रभू की कृपा भयो सबकाज चनम हमार सफल भवाज 22 तारीक को श्री राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा होगी और मेरे हाथ में वो निमंत्रण का काड है जिसको लेकर के हर कोई व्यक्ति लालाइत है कि काश ये निमंत्रण उसे भी मिल जाए तो ये निमंत्रण अब हमारे हाथ में है बहुत से लेता हैं बहुत से राजनित् Mode हैं देश की तमाँ हाथ ये हुई जो चाहती हैं जो लालाई है कि निमंत्रण काड उन्हें मिले बहुतों को मिला है तो वो जाने से मना कर रहे हैं बहुतों को नहीं मिला तो परिशान है कि आखिरकार निमंतरण उन्हें क्यों नहीं मिला और मिले तो भगवान राम का बुलावा उन्हें भी आए तो वो पहुँचे किस प्रकार ये निमंत्रन तयार किया गया है इसको मैं आपको दिखाऊँ तो सबसे पहले मैं दिखाना चाहूंगा देखिए यहाँ पर अनादिक निमंत्रन श्री राम धाम अयोध्या सादर श्री राम धाम की तरफ से निमंतर्ण आ चुका है और ये प्रत्थम पन्ना है जिसमें इसको इन्वेलब भी का जा सकता और इसी में ये राम मंदिर का जिर्वान का जो काड है वो है और यहां पर देखिए प्रभू श्री राम का वो भव्य मंदिर जो बनकर तयार हुआ है अभी फिलहाल गर्भ ग्रह और आसपास का इलाका लगबक तयार है कुछी समय बाद पूरा मंदिर बनकर तयार हो जाएगा और यह उसी का प्रारूप यहां पर दिया गया है तो अब फिलहाल देखिए यह दोनों चीजी मैं आपको दिखाई अब मैं काड़ खोलूंगा औ और अंदर आपको दिखाऊंगा कि किस प्रकार से इस पूरे काड को तयार किया गया है और इसमें क्या कुछ है बहुत से लोगों की इसमें तस्वीरें हैं जिन्होंने राम जन्म भूमी इस अंदोलन में कहीं न कहीं हिस्सा दिया अहूतियां दी और राम के नाम में राम क और उपर से पता का द्वज जो है वो श्री राम का वो फैराता हुआ अब इसको अगर हम खोलते हैं तो आपको यहां पर फिर से श्री राम धाम दिखाई पड़ेगा और बाल स्वरूप प्रभु राम का इसमें दिखाई पड़ेगा और यह प्रभु का राम का स्वरूप है हाला कि बताया ये भी जा रहा है कि जो राम मंदिर में जहां प्राण प्रतिष्ठा होगी वो करीब पांस साल की आयू के बाल राम होगे अब यही होते हैं संकेत है कि प्रभुराम इसी रूप में दर्शन देंगे भक्तों को लेकिन क्या होगा वो चीजें आपको 22 तारिक को ही सबस्ट होंगी जब राम मंदिर में प्रभुराम की प्राण प्रतिष्ठा कर दी जाएगी तो यह दूसरा पन्ना है क्योंकि पहले पन्नेक बाज अब अब अदर जाते हैं तो आपको सबसे पहले यह पन्ना दिखाएगा जिसके नीचे बाल सुरू प्रभुराम लिखा है और उसके बाद भगवान राम की एक कमल के ऊपर खड़े तस्वीर है कमल नयन भी कहा जाता है क्योंकि प्रभुराम भी विश्णु भगवान का अवतार हैं अगले पन्ने पर अगर मैं चलूं तो अगले पन्ने पर आपको यहां पर देखने को मिलेगा श्रीराम लला का महाप्रासाद आगमन एवं प्राण प्रतिष्ठा तो यहां पर कौन सी तारीख तारीख भी लिखिया देखिए विशिश्टोत्सवति थी पौश शुक्ल द्वादश सोमवार विक्रम समवद दोहजार अस्सी 22 जनवरी दोहजार चौबिस यहां पर साफ तोर पर यह अंक मंदिर को हटा करके द्वस्त करके वहां पर मस्जिद बनाई तो उसके बाद से ही राम भक्तों में कहीं न कहीं राम मंदिर पुनर निर्मान का एक संकल्प उन्होंने लिया और साढ़े 500 साल का लंभा संगर्श अब काम आया और 22 जनवरी को ही राम मंदिर में प्रभुराम की प्राण प्रतिष्ठा होगी तो यह तारीख अब हजारों हजार साल तक याद की जाएगी और इसके आगे आगर आप देखते हैं तो इस पर साफतोर पर यहां जो माननी मौजूद रहने वाले हैं उनके बारे में यहां पर लिखा गया है मर्यादापुरी अयुध्या भ अभिवादन करते हैं लगभग 495 वर्षों के बाद आ रहे इस पावन सुवसर पर साक्षी होने का सवभाग्य प्राप्त आपको भी प्राप्त हो रहा है इस अती विशिष्ट अवसर पर दिनाग 22 जन्वरी दिन सोमवार आप साधरा मंत्रित हैं प्रतिष्ठा संप्रेश है और 22 तारीख वो दिन है वो तारीख है जिसका इंतजार करोडों रामभक्तों ने लाखों रामभक्तों ने लंबे समय तक सैंकड़ों सालों तक इंतजार किया वो तिथी अब आ गई देखिए यह सूर्य चक्र यहां पर है और नीचे भी भगवान श्री राम का मंदिर दिया गया है और काल कथ इसमें अगर मैं बताओं तो 1528 से ले करके किस प्रकार 1983 तक जो अंदोलन चला और उसके बाद कार सेवा हुई इन सब चीजों का जिकर इसमें है और आखिर बाद ने राम मंदिर का और शिला न्यास किया उसमें सरसंग चालक भी RSS के मौजूद थे उन सब का भी इसमें जिकर किया गया है उस दुरान कौन-कौन मौजूद था यह सब कुछ इसमें दिया गया है 9 नमंबर की वो तारीख जिस दिन उसको 9 नमंबर 2019 की तारीख को भी विश अधियम थन के लिए हिंदू खर्म के लिए और खासतार पर राम भक्तों के लिए जो कहीं-न कहीं रामलला के विराजमान होने का एक भव्य मंदीर में आने का इंतजार कर रहे थे और यहों काड्ड मैं Conged Для यहां पर लिखा गया है साफ्तोर पर आह देख सकते हैं कि यह काड़ है जो निमंत्रण पत्र है और अगर मैं आपको दूसरा काड़ भी दिखाओं यह एक और काड़ की बात करें तो इसमें एक बुक्लेट दी गई है एक पुष्तिका ऐसे दी गई है उसमें 22 लोगों को की तस्वीरों को जगा गई है जिन्होंने राम मंदिर के लिए कहीं न कहीं योगदान दिया अपनी आहूती दी अपने जीवन को खपाया तो उन तो यह भव्य राम मंदिर जब बनकर त्यार होगा तो इसी प्रकार का वह दिखे गा और वह तफ्वीड जो होगी राम दिर की वह इसमें दिखायी गई का पढ़ें तो यहां लिखाया है संकल्प संप्रोशन तो अंदर अगर चलते हैं अंदर पहला पन्ना अगर हम आपको दिखाएं तो सम्मान स्वरूप आप देखिए इस इस पन्ने को अगर आप पढ़ेंगे तो इसमें पूरा वो इतिहास दिया गया है इसमें थोड़ा समय पढ़के दिखाऊंगा उपरवाई लाइने आपको कि पुष्टिका का यह पुष्प उन सभी हातुमात्माओं को समर्पित जिन्होंने इसवी सन 1528 से ले करके सन 1984 तक श्रीराम जनभूमी को मुक्त कराने के लिए प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से 76 संगर्षों में भाग लिया यानि 76 संगर्ष हुए 1528 से ले करके 1984 तक कुल 76 संगर्ष हुए और उस संगर्ष में जिन जिन लोगों ने भाग लिया भागेदारी की उन सभी को इसमें जगा दी गई है क्योंकि राम जनम भूमी उससे पहले साधे 500 साल से पहले सीधा मंदिर हुआ करता था उस पर जो मुगला करांता आये उन्होंने इस मंदिर को वहाँ पर हटाया उपर मंदिर में तोड़ फोड़ की मंदिर को ध्वस्त किया और मस्जित का स्वरूप दे करके वहाँ पर मस्झित स्थापित कर दी गई हाला कि 1992 में कार सेवा हुई और कार सेवकों ने मस्जित तोड़ करके वहाँ पर फिर से मंदिर बनवाने का निर्मान करने का एक जो बिगुल था वो रामभक्तों में फूंक दिया एक बड़ा अंदोलन वहाँ पर हमने देखा इस पर चौपाययाँ लिखी गई हैं पहली तस्वीर मैं अगर आपको दिखाऊँ तो पूझित दिवरहा-बाबाजी महराज की तस्वीर को जगह दी गई है यह वही है जो इंद्रा गांधी भी जब किसी मुसीबत में आती ती तो अंतिम बार उठी और उन्तिम रास्ता उनके पास सिर्व धिराई बाबा का होटा था यह के पूछा की यह पूछा की आखिरकार देश में जो महाँ खराब है और उनकी सरकार के परतिजू 455 सांसद होने कि बावजूद उनको सरकार अस्तिर होती दिखी हिंदू नाराज होते दिखे तो देवरहा बाबा के पास गए और देवरहा बाबा ने ही कहा कि आप जाईए और जिस जगा पर जिस कब्रिस्तान में मंदिर का जहां पर जगा थी वहीं पर मंदिर का शिला न्यास करिए बेश तो देवरहा बाबा के बाद मैं आपको बताऊं तो पूज्य महंत अभिरामदास जी महराज की तस्वीर को इसमें जगा दी गई है और पूज्य परमहंस रामचंद्र जी महराज को भी इसमें तस्वीर को उनकी जगा दी गई है श्री केके नायर है ठाकुर गुरुदत बिशास बिशारद इनकी तस्वीर भी है और श्री दाउदयाल खन्ना इनकी तस्वीर भी इसमें है और पूज्य महंत अवैद्यनाथ जी महराज की तस्वीर लगाई गई है श्री ओंकार भावे की तस्वीर यहां पर है और आप देखें श्रीदेव की नंदन अगरवाल की पूज्य श्री स्वामी शिव रामा चार जी महराज की तस्वीर भी यहां पर दी गई है पूज्य श्री स्वामी शांतानंद सरस्वती जी महराज की तस्वीर है पूज्य जगत गुरु जगत कुरु मध्वा चार विश्वेश तीर्थ जी महराज इनकी भी तस्वीर यहां पर है कुल 22 जनों की तस्वीर यहां पर है शृषनुहरी डाल्मिया की तस्वीर है और वीत्राम पूझ्य श्री स्वामे बामदेव जी महराज की तस्वीर है पूज्य श्री स्वामी सत्यमित्रा नंद जी महराज की तस्वीर है श्री मधुकर दत्तात्रे देवरस ये आरसेस से थे इनकी तस्वीर है और श्री मोरोपंत पिंगले की तस्वीर है श्री राजेंद्र सिंग रज्जु भहिया जिने प्यार से बुलाय जाता था उनकी तस् और अंतिम तस्वीर अशोक सिंगल की है अशोक सिंगल आप सब जानते हैं विश्व हिंदू परिशत के अध्यक्ष थे जब कार सेवा हुई तो इनका एक एहम रोल कहा जाता है कि राम मंदिर निर्मान में इनका एक एहम भूमिका भी रही क्योंकि सीधे तोर पर इन्होंने एक अंदोलन घर घर तक पहुंचाया था तो वो विश्व हिंदू परिशत के अध्यक्ष अशोक सिंगल भी थे करोडों लोग थे जिनका नाम लाखों लोगों का नाम भी नहीं आ सकता लेकिन जो महत्तपूर्ण लोग हैं उनको यहां पर जगा दी गई है इस पुस्तक मे जिसमें साफतोर पर अगर आप देखेंगे तो राममन्दिर और रामलला के साथ-साथ उन तमाम लोगों को जगा दी गई है जिनोंने राममन्दिर आंदोलन में हिस्सेदारी कहीं न कहीं दी है तो यह मैंने आपको दिखाया निमंत्रन पत्र और एक पुस्तक जो लिखी रगोरों देखेंगे यह तो पार्किंग के लिए अगर आप जाते हैं क्यूंकि निमंतर्रन आया है तो आप गाड़ी से जाएंगे तो गाड़ी खड़ी कहां करेंगे उसके लिए भी यह ठार किन के लिए एक चार्ट का नंबर होगा और उसके लावा आप अगर देखेंगे तो इसकी वैदिता 18 से 25 जनवरी 2024 तक है यानि समारों बेशक प्राणपरतिष्ठा का बारिस तारिक को है लेकिन अगर आप जाना जाते हैं और ढूंड़ा शारियोत यहां पर जाते होंगे राम लला के दर्शन हनमाण गटी बी जाएंगे तो इन सब के लिए आपको करीव साथ दिन समय दिया गया है कि आप अपनी वाहन के साथ आप यहां पर जा सकते हैं और स्थान क्या होगा वो मैं आपको दिखा दूँगा तो पार्किंग स्थल हनुमान गुफा धरम पत्थ अयुध्याधाम गूगल मैप अगर आप इसको स्कैनर दिया गया इसको स्कैन करेंगे तो आप सीधे तोर पर गूगल मैप के जरिये भी वहां पहुं करोडों सनातनियों की निगाहें अब 22 तारीक को है कि देखना होगा जब राम लला विराजमान होंगे उसके बाद करोडों लोगों को दर्शन करने के लिए भी सरकार विवस्था कर रही है